नमस्कार साथियों, TestWala Academy में आप सभी का स्वागत है। आज हमारी यह मेंस की तीसरी क्लास है और इसमें हम प्रक्षेपण यानों की पीढ़ियों के बारे में पढ़ेंगे। तो पहला हम देखते हैं इसमें प्रायोगिक, दूसरा हम देखते हैं परिचालनात्मक तथा तीसरा देखते हैं भविष्य के प्रक्षेपण यान। प्रायोगिक प्रक्षेपण यानों का शुरुआती में प्रयोग किया गया था, जिसमें सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल तथा आपका ऑगमेंटेड सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल आता है। दूसरा आता है परिचालनात्मक, तो परिचालनात्मक में साउंड रॉकेट का यूज किया गया था। पीएसएलवी परिचालनात्मक से तात्पर्य है जो यूज किए गए हैं और अभी अभी हाल ही में यूज किए जा रहे हैं। तो PSLV polar satellite launch vehicle हो गया तथा जीएसएलवी आपका जियोसिंक्रोनस लॉन्च व्हीकल। भविष्य के प्रक्षेपण यान यानी कि यह जो अभी प्रायोगिक रूप से चल रहे हैं तथा भविष्य में इनका उपयोग किए जाने की संभावना है। इसमें हम देखते हैं कि L V M launch vehicle mark three, ये हमारा जो मार्क थ्री है जी एस एल वी उसको ही एल वी एम कहा गया है यहाँ पर। R L V T D reusable launch vehicle technology demonstrator तथा अगला आता है आपका U L V unified launch vehicle और इसके बाद आता है S S L V small satellite launch vehicle. तो इस प्रकार से हम इन सारे जो लॉन्च व्हीकल हैं, प्रक्षेपण यान हैं, उनके बारे में आज हम देखेंगे। चलिए आगे देखते हैं। तो सबसे पहले एस एल वी तथा ए एस एल वी। एक बात और यहाँ पर ध्यान रखिएगा, जो अभी आयोग के द्वारा क्वेश्चन पूछे गए हैं वह जी एस एल वी के बारे में तथा पी एस एल वी के बारे में पूछे गए हैं, तो इन दोनों की आने की संभावना सबसे अधिक है। ठीक है, बाकी को हम थोड़ा बहुत देख लेते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं प्रायोगिक प्रक्षेपण यान। प्रायोगिक प्रक्षेपण यान जैसा कि हम अभी देख चुके हैं, एक तो आपका एस एल वी तथा ए एस एल वी है। तो एस एल वी के बारे में देखते हैं। इसका अब जब हम क्वेश्चन को लिखेंगे तो कुछ कैटेगरी में डिवाइड कर देंगे, जिससे कि एक तो चेक करने वाले को आसानी रहेगी तथा आपको याद रखने में आसानी रहेगी। जैसे कैटेगरी क्या बनाओगे आप, तो सबसे पहली कैटेगरी इसका पूर्ण नाम, दूसरी कैटेगरी बनाओगे आप ईंधन चरण, तीसरी कैटेगरी बनाओगे इसकी क्षमता, अगली कैटेगरी बनाओगे आप इसका उपलब्धि तथा अंत में विशेष। विशेष में आप कुछ भी एक पॉइंट इसमें रख सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले नाम सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, इसके बाद आता है चरण, तो चार चरणों का यह सैटेलाइट है, प्रक्षेपण यान है। क्षमता इसकी कितनी है, 40 किलोग्राम तक की सैटेलाइट को यह एल ई ओ यानी कि लोअर अर्थ ऑर्बिट में, जो हमारी निम्न कक्षा होती है, निम्न कक्षा की सीमा कितनी होती है, 160 किलोमीटर से 2000 किलोमीटर तक, उसमें यह स्थापित कर सकता है। नेक्स्ट आता है आपकी उपलब्धि क्या रही है इसकी, तो उपलब्धि रही है जो हमारी रोहिणी श्रृंखला का पहला उपग्रह एस एल वी से ही प्रक्षेपित किया गया था 1980 में और सफल प्रक्षेपण हुआ था। ठीक है, अगला आता है विशेष। तो विशेष इसका क्या है कि इसकी जो टेक्नोलॉजी है, टेक्नोलॉजी का उपयोग हमने पृथ्वी मिसाइल में किया है। ठीक है, तो ये हो जाते हैं आपके सारे इसके बाद हम देखते हैं ए एस एल वी को। ए एस एल वी में हम क्या देखते हैं, इसका सबसे पहले फिर वही हमारे ये पॉइंट चलेंगे जो हमने देखा था यहाँ पे, ये सारे, ठीक है। तो इसको कैटेगराइजेशन आप फिर से कर लीजिएगा। तो पहला पॉइंट हमारा क्या आता है, ऑगमेंटेड सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, ये इसका पूरा नाम हो गया, ठीक। यह क्या है, ए एस एल वी थ्री का संवर्धित रूप हो गया है। इसमें चरण कितने हैं, तो पांच चरण है, पांचों ही ठोस ईंधन प्रयोग किया गया है पांचों चरण में। अगला आता है क्षमता, तो क्षमता कितनी है इसकी, है सौ से एक सौ पचास किलोग्राम तक के उपग्रह को पृथ्वी की निचली कक्षा में स्थापित कर सकता है, यानी कि लोअर अर्थ ऑर्बिट में। विशेष, विशेष क्या आता है इसमें, तो विशेष इसमें यही आता है कि कुल चारों उड़ानें, कुल इसकी चार उड़ानें, अ, की गई है इसके द्वारा, और पहली दो असफल रही है तथा अंत की दो सफल रही हैं। और इसके माध्यम से जो स्रोत श्रृंखला है, इस जो रोहिणी श्रृंखला है, उसका प्रक्षेपण किया गया। चलिए आगे देखते हैं इसमें। अब ये साउंड रॉकेट के बारे में जानकारी दी हुई है, तो आप इसको एक बार देख लीजिएगा। मेंस में वैसे ये इतना महत्वपूर्ण नहीं है कि पूछा जाए, फिर भी परिचालनात्मक रॉकेट के परिचालनात्मक प्रक्षेपण यान के अंतर्गत आएगा, या एक या दो चरण ठोस प्रणोदक रॉकेट हो गया। उपयोग इसका मत, इसका आप उपयोग देख लीजिएगा क्या है कि जो वायुमंडल है उसके ऊपरी वायुमंडल की जांच करने के लिए यह भेजे जाते थे। पहला जो था नाइक एपासा था, ये थ्री मार्कर में भी पूछा जा सकता है आपसे, ठीक है। और भारत के द्वारा जो छोड़ा गया था पहला, ये नाइक एपासा जो था वो यूएसए अमेरिका का था, और भारत का जो था वो आर एच सेवेंटी फाइव था। ये कुछ ऑपरेशनल जो रॉकेट है, साउंड रॉकेट, उनके नाम दिए गए हैं, R H two hundred, R H three hundred, तो उनको एक बार आप पढ़ लीजिएगा। अब हमारा जो अगला जो महत्वपूर्ण टॉपिक है जो कि आयोग के द्वारा पूछा जा सकता है वो पी एस एल वी है। पी एस एल वी का पूरा नाम वही पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, ठीक है। इसका यह पूर्णतः स्वदेशी हो गया, तीसरी पीढ़ी का यह प्रक्षेपण यान है। इसकी पहली सफल, सफल उड़ान हुई थी उन्नीस सौ चौरानवे में, I R S P two उपग्रह को प्रक्षेपित किया गया था। इसके बाद आपका आता है चरण, तो चार चरण है इसमें, याद कर लीजिएगा। पहला और तीसरा, पहला और तीसरा ठोस तथा दूसरा और चौथा तरल, दूसरा और चौथा तरल द्रव, ठीक है। आप इसको ऐसे याद कर लीजिएगा, दूसरा यानी कि द्रव, दूसरा और चौथा द्रव, दा दा द्रव, ठीक है। फिर इसके बाद हम देखते हैं क्षमता, तो क्षमता हम देखते हैं 1200 से 1750 किलोग्राम का जो उपग्रह है उसको यह 600 किलोमीटर की ऊंचाई तक ले जाने में सक्षम है। अब हम अगर हम जीएसएलवी और पीएसएलवी की तुलना करें तो पीएसएलवी कम भार के उपग्रह को ले जाने में सक्षम है, लेकिन जो सबसे सफल अगर बात करें तो सबसे सफल अभी तक हमारा पीएसएलवी रहा है। पीएसएलवी के द्वारा ही हम देखते हैं कि चंद्रयान वन तथा कार्टोसैट टू और मंगलयान मिशन, जो मंगलयान था एम ओ एम मॉम, वो भी पीएसएलवी के द्वारा ही उस उपग्रह को प्रक्षेपित किया गया था। तो ये उपलब्धियां हो गई, उपलब्धियां हमने देख ली हैं इसकी। 1425 किलोग्राम तक के जो उपग्रह है उसको जीटीओ में, मतलब कि पृथ्वी की छत्तीस हज़ार किलोमीटर की जो कक्षा है उसमें स्थापित कर सकता है, ऊंचाई की कक्षा उसमें स्थापित कर सकता है। और चंद्रयान वन, कार्टोसैट टू तथा मंगलयान मिशन इसके द्वारा ही प्रक्षेपित किए गए तथा सफल रहे हैं ये मिशन। और अगला आता है महत्व। तो महत्व में हम देखते हैं भारत का आर्थिक सशक्तिकरण हुआ है, कई सारे बाहर के उपग्रहों को भारत ने प्रक्षेपित किया है, निगरानी प्रणाली मजबूत हुई है, भारत ने जो कई सारे नेविगेशन सैटेलाइट स्थापित किए हैं जिससे कि निगरानी प्रणाली में भारत सक्षम हुआ है। अग्नि तथा पृथ्वी मिसाइल, अब इसमें अग्नि तथा पृथ्वी मिसाइल में टेक्नोलॉजी यूज ये पीएसएलवी की की गई जिससे उस श्रृंखला का विकास हुआ है सर, अग्नि तथा पृथ्वी पृथ्वी मिसाइलों का। नेक्स्ट आता है अंतरिक्ष क्षेत्र में अग्रणी, मतलब भारत अंतरिक्ष क्षेत्र में अग्रणी हुआ है। तो भारत पीएसएलवी के विकास के बाद ही भारत प्रमुख पाँच देशों में अपनी जगह स्थापित कर पाया है। प्रकार प्रकार को आप देख लीजिएगा, यहाँ पर मुख्य पाँच प्रकार देखने को मिलते हैं इसके। ये प्रकार आप देख लीजिएगा, इसमें प्रकार यहाँ पे आपको देखेंगे P S L V G, P S L V C A, P S L V X L, P S L V D L और P S L V Q L. तो इनमें केवल अंतर जो है वो स्टेप ऑन बूस्टर का है। ये जो स्टेप ऑन बूस्टर लिखा हुआ है इसका अंतर है। तो पी एस एल वी जी में छः स्टेप ऑन बूस्टर हैं, सी ए में एक भी नहीं है, एक्स एल में छः है और डी एल में दो स्टेप ऑन बूस्टर हैं तथा क्यू एल में चार स्टेप ऑन बूस्टर हैं। जो सबसे जो हैवी हमारा पी एस एल वी है वो एक्स एल है। चलिए आगे देखते हैं। हाँ, एक पॉइंट और इसमें विशेष पॉइंट और जोड़ लीजिएगा कि फरवरी 2021 इसको सुधार कर लीजिएगा अभी हाल तक। अब जब आप लिखेंगे तो इसको फरवरी 2021 की जगह आप लिखेंगे अब तक कुल, अभी अभी हाल का डेटा सत्तावन है, आप एक बार चेक कर लीजिएगा, या सत्तावन सत्तावन भी आप लिख सकते हैं कि सत्तावन सफल मिशन इसके द्वारा संचालित किए जा चुके हैं।
ठीक है, नेक्स्ट आता है जीएसएलवी। तो जीएसएलवी के बारे में हम देखते हैं, इसका वो पूरा नाम जियोसिंक्रोनस सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। भारी संचार उपग्रहों को जीटीओ में स्थापित करने के लिए पृथ्वी की जो जियो ट्रांसफ़र ऑर्बिट है उसमें स्थापित करने के लिए यूज किया जाता है जीएसएलवी को। जीएसएलवी की विशेषता है यह सबसे शक्तिशाली प्रक्षेपण या, यान है हमारा। और इसकी इधर के चरण देखते हैं, ठोस, द्रव और क्रायोजेनिक। क्रायोजेनिक एक स्थिति होती है जिसमें अति निम्न ताप पर ईंधन का यूज किया जाता है। ठीक है, क्षमता 2000 से 2500 किलोग्राम सैटेलाइट को जीटीओ में स्थापित करने की क्षमता है इसकी। अब इसके तीन प्रकार हमें देखने को मिलते हैं, GSLV mark three, GSLV mark two तथा जीएसएलवी मार्क वन। तो सबकी स्पेसिफिकेशन है कि जैसे जीएसएलवी मार्क वन को देखते हैं, मार्क वन की स्थापना 2001 में हुई थी। 1500 किलोग्राम तक के उपग्रह को यह प्रक्षेपित करने में सक्षम है और रशियन क्रायोजेनिक इंजन का इसमें यूज किया गया था। मार्क टू में देखते हैं, मार्क टू भी 2001 में इस निर्मित हुआ था। ढाई हज़ार किलोग्राम तक के यह पेलोड को ले जा सकता है अप, अपने साथ तथा यह स्वदेशी इंजन है। ऐसे ही मार्क थ्री जो सबसे शक्तिशाली है जीएसएलवी में वो मार्क थ्री है। इसका अन्य नाम मास्टर रॉकेट या बाहुबली या फैट बॉय, जी फैट बॉय भी इसका नाम है, फैट बॉय। ठीक है, तो आप इसको याद रख लीजिएगा, थ्री मार्कर में पूछा जा सकता है फैट बॉय, बाहुबली या मास्टर रॉकेट। इसमें लागत 400 करोड़ रुपए की लागत से यह निर्मित हुआ है। तेरह मंजिल इमारत जितना यह ऊंचा है। चार टन की क्षमता है इसकी, यानी जीटीओ में चार टन क्षमता के उपग्रह को, पेलोड को प्रक्षेपित कर सकता है तथा साथ ही इसमें स्वदेशी क्रायोजेनिक इंजन का यूटिलाइज किया गया है। ठीक है, तो ये जीएसएलवी आप याद कर लीजिएगा, जीएसएलवी पूछा जा चुका है, संभावना है फिर से पूछा जाए। नेक्स्ट देखते हैं हमारा जीएसएलवी के महत्व दिए हुए हैं, तो महत्व किसी के भी आ जाए, चाहे जीएसएलवी आ जाए चाहे पीएसएलवी आ जाए, लिखना हमें यही है, रटना नहीं है, हमें केवल समझना है। और जो भी क्वेश्चन पूछ लिया जाए महत्व जीएसएलवी का पीएसएलवी का, यही लिखना है कि भाई क्या है। इनसेट प्रणाली, इसमें आप इनसेट की जगह कर सकते हैं, रिमोट सेंसिंग प्रणाली में आत्मनिर्भर बनाया है भारत को। ठीक है, धन निर्गमन पर रोक लगाई है, मतलब बाहर भारत जो बाहर से प्रक्षेपित कर रहा था सैटेलाइटों को, उसमें बहुत ज़्यादा पैसा बर्बाद हो रहा था, तो उस पर रोक लग गई है।
आईसीबीएम का निर्माण संभव हो पाया है, मतलब कि ऐसी मिसाइलें तैयार कर ली गई हैं जिनसे कि भारत से रहकर दूसरे देशों में भी हम विपदा की स्थिति में आक्रमण कर सकते हैं। आईसीबीएम का फुल फॉर्म यहाँ पर है इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल। अगला आता है सैन्य उपग्रह। तो सैन्य उपग्रहों की श्रृंखला हमने स्थापित की है अंतरिक्ष में। जैसे कि हम देखते हैं कि भारत के द्वारा कई सारी सर्जिकल स्ट्राइक की गई हैं, तो उनमें सैटेलाइट की मदद से ही लोकेशन फाइंड की गई थी। आपने शायद मूवी भी देखी होगी। इसके बाद विदेशी विनिमय सुदृढ़ हुआ है, यानी कि भारत में अब विदेशों का पैसा आने लगा है। हम कई सारी सैटेलाइटों को, विदेशों की सैटेलाइटों को अब लॉन्च कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि भारत में सैटेलाइट लॉन्च करना विदेशों की अपेक्षा सस्ता है, तो हमारे पास अब व्यापार आ रहा है। और चंद्रयान टू मिशन लॉन्च किया गया था जीएसएलवी के द्वारा ही, जो कि आंशिक सफल रहा था। ठीक है, अब चर्चा करते हैं क्रायोजेनिक इंजन की। तो क्रायोजेनिक इंजन, जैसा कि अभी मैंने बताया था, अति निम्न ताप पर ईंधन का सहजता से उपयोग करने में क्रायोजेनिक इंजन सक्षम होता है। अति निम्न ताप से आशय होता है माइनस एक सौ पचास डिग्री सेंटीग्रेड। इसमें ईंधन कौन सा यूज किया जाता है? तो ईंधन इसमें द्रव रूप में एक तो हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन का यूटिलाइज किया जाता है। हाइड्रोजन माइनस दो सौ पचास डिग्री सेंटीग्रेड या माइनस दो सौ तिरपन डिग्री सेंटीग्रेड पर द्रव रूप में संकलित होता है तथा ऑक्सीजन माइनस एक सौ तिरासी, माइनस एक सौ तिरासी डिग्री सेंटीग्रेड पर रखा जाता है ऑक्सीजन को। यह द्रव रूप में परिवर्तित हो जाती है। अब क्रायोजेनिक इंजन से जो दहन ऊर्जा प्राप्त होती है उससे हमें चार दशमलव चार किलोमीटर प्रति सेकंड की गति प्राप्त हो जाती है और हमारा जो प्रक्षेपण यान हो होता है वो प्रक्षेपित करने के लिए सक्षम बनता है। लाभ क्या हुए हैं इससे क्रायोजेनिक इंजन से कि इस इंजन को प्राप्त करने के बाद पहले तो हमारा जो 2000 किलोग्राम से अधिक वजनी उपग्रह प्रक्षेपित हो पाता है, साथ ही उसको हम जीटीओ कक्षा में स्थापित कर पाते हैं छत्तीस हज़ार किलोमीटर की ऊंचाई पर। अब इसके साथ कुछ समस्याएँ भी हैं। तो समस्या सबसे पहले तो यह निम्न ताप पर काम करता है, तो अति निम्न ताप को हमें प्राप्त करना सबसे बड़ी समस्या। दूसरी समस्या है कि उस तापमान को बनाए रखना, तथा एक तीसरी समस्या इलेक्ट्रोफॉर्मिक वॉल की पैदा होती है। चलिए आगे देखते हैं। अब भविष्य के प्रक्षेपण यान जो अभी हमने शुरुआत में चर्चा की थी, L V M three, R L V T D, U L V तथा लघु उपग्रह प्रक्षेपण यान एस एस एल वी, इनको आप एक बार वीडियो में देख लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा। तो ये इतने महत्वपूर्ण नहीं है, फिर भी एक बार एक गो थ्रू इनको कर लीजिएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं उपग्रह की मुख्य घटक। तो कौन-कौन से घटक उपग्रह में यूज किए जा रहे हैं। एक हमें नॉर्मल जानकारी होनी चाहिए बस, जो कि एक ले जाने में सक्षम होती है उपग्रह को। पेलोड होता है जिसमें कि ट्रांसपोंडर, S A R तथा वी एच आर आर ये शामिल होते हैं। यहाँ पर एस ए आर का तात्पर्य है सिंथेटिक अपर्चर रडार तथा वी एच आर आर का तात्पर्य है वेरी हाई रेजोल्यूशन रेडियोमीटर। ठीक है, एक एक हमारा एल्टीट्यूड कंट्रोल सिस्टम होता है जो कि ऊंचाई नियंत्रण तंत्र होता है, ऊंचाई पर नियंत्रण कैसे स्थापित हो। एक ऊर्जा तंत्र होता है जो कि सोलर के माध्यम से ऊर्जा प्रोवाइड करता है। और अगला होता है टेलीमेट्री एंड कमांड सिस्टम होता है। ठीक, तो नॉर्मली आप एक बार देख लीजिएगा। नेक्स्ट चलते हैं हम उपग्रह उपयोग के आधार पर उपग्रह के प्रकार। तो उपयोग के आधार पर उपग्रह के प्रकार हम सबसे पहले देखते हैं संचार उपग्रह। संचार उपग्रह का प्रयोग किसमें होगा? संचार करने के लिए रेडियो, टेलीविज़न, टेलीफोन, मौसम आदि जैसे इसके एग्जाम्पल हो गए इनसेट और जी सेट। ठीक, अगला आता है पृथ्वी अवलोकन उपग्रह तथा सुदूर संवेदन। तो इसमें हम देखते हैं I R S S श्रृंखला, कार्टोसेट, कल्पना सेट, मेट सेट, ये हमारे मौसम उपग्रह हैं। रिसोर्स सेट ये पृथ्वी अवलोकन उपग्रह है। ओशन सेट, ये सारे सुदूर संवेदन पर आधारित होते हैं। सुदूर संवेदन हम पिछली क्लास में पढ़ चुके हैं। नेक्स्ट आता है नौवहन उपग्रह। तो भारत ने अपनी नौवहन उपग्रह प्रणाली स्थापित कर ली है, तो उसका नाम I R N S S है, Indian regional navigation satellite system. ठीक है, एक भारत ने गगन भी स्थापित की है, गगन का नाम आप हमें, आप हमें बताइएगा क्या नाम है इसका, कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा गगन का पूरा नाम। ठीक, अगले जो उपग्रह यूज किए जा रहे हैं वो अंतरिक्ष अन्वेषण के लिए, जैसे कि चंद्रयान वन, टू और मंगलयान भारत के द्वारा छोड़े गए हैं, तो ये अंतरिक्ष अन्वेषण उपग्रह हो गए। अगला है हमारा खगोलीय उपग्रह। खगोलीय उपग्रह जैसे आकाशगंगाओं, ग्रहों, तारों आदि के अध्ययन हेतु, जैसे कि हमने जैसे कि एक हबल टेलीस्कोप स्थापित किया गया था। ठीक, नेक्स्ट है शैक्षणिक उपग्रह। शैक्षणिक उपग्रह शिक्षा के लिए प्रक्षेपित किए जाते हैं, जैसे कि जुगनू, स्वयं, सत्यभामा सेट, स्टूसेट आदि। और अगला आता है प्रायोगिक उपग्रह। प्रायोगिक उपग्रह जो कि उपग्रह को उपग्रह जब शुरुआती स्थिति में उपग्रह प्रक्षेपित किए जाते हैं तो उनको हम प्रायोगिक उपग्रह मानते हैं, जैसे कि आर्यभट्ट तथा रोहिणी स्थापित किए गए थे। अगला टॉपिक है इनसेट या जी सेट। ये एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है, इसको आप अच्छे से याद कर लीजिएगा। इसका पूरा नाम है इंडियन नेशनल सैटेलाइट या जियोसिंक्रोनस सैटेलाइट। ठीक, तो भारतीय राष्ट्रीय भूस्थैतिक उपग्रह प्रणाली, इसका प्रारंभ कब हुआ था? इसका प्रारंभ हुआ था उन्नीस सौ तिरासी में। और प्रथम सफल उपग्रह प्रक्षेपण किया गया था इनसेट वन बी को उन्नीस सौ तिरासी में। ठीक है, इसके बाद इसके कुछ प्रमुख उपग्रह हैं, ये एक बार देख लीजिएगा, G sat three, G sat seven, सबसे भारी जी सेट इलेवन। ठीक, अब इसके अनुप्रयोग, क्वेश्चन सीधा ये बन सकता है कि इनसेट प्रणाली के अनुप्रयोग बताइए। तो अनुप्रयोग हमारे कहाँ कहाँ यूटिलाइज हो रहा है इसका। टेलीविज़न में डीटीएच के माध्यम से हम मूवी देख रहे हैं, टेलीविज़न देख रहे हैं, दूरदर्शन देख रहे हैं। ठीक, मोबाइल सैटेलाइट सेवा, कुछ जो मोबाइल हैं वो सैटेलाइट बेस्ड होते हैं तो उनमें इसका यूटिलाइज हो रहा है। दूरसंचार सेवा में फ़ोन, टेलीफोन आदि में इसका यूज हो रहा है। मौसम की निगरानी में आजकल हमें पहले ही पता चल जाता है कि बारिश कब होने वाली है, कितने घंटे होने वाली है, तो ये मौसम निगरानी में यूटिलाइज हो रहा है। रेडियो के प्रसारण में जो रेडियो की सेवाएं हम प्राप्त कर रहे हैं उसमें भी इनसेट प्रणाली का यूटिलाइज हो रहा है। टेलीमेडिसिन में आज टेलीमेडिसिन की सेवा का हम लाभ उठा रहे हैं, कहीं भी बैठकर किसी भी हम चिकित्सक से परामर्श ले पा रहे हैं तो टेलीमेडिसिन सेवा है, इसके माध्यम से हम ले पा रहे हैं। और समाचार, समाचार का भी हम इनसेट तथा जी सेट प्रणाली के माध्यम से ही समाचार लाइव टेलीकास्ट जो हो रहा है वो देख पाते हैं। तो सैटेलाइट की यूटिलाइज से ही हम ये सारी सुविधाएं प्राप्त कर पा रहे हैं। अब अगला जो टॉपिक है वो भी महत्वपूर्ण है, भारत के अंतरिक्ष अन्वेषण मिशन। जैसे कि हम देख चुके हैं चंद्रयान टू को एक बार आयोग पूछ चुका है, मंगलयान के बारे में भी पूछ चुका है, तो ये रिपीट हो सकते हैं, आयोग क्वेश्चन रिपीट करता रहता है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले चंद्रयान वन को देखते हैं। चंद्रयान वन की इसमें भी आप क्या रहे जो पॉइंट है वो बना लीजिएगा, जैसे कि प्रक्षेपण तिथि, प्रक्षेपण यान कौन सा रहा, कक्षा में प्रवेश कब किया, मिशन अवधि क्या रही या उद्देश्य क्या रहा, और विशेष। तो विशेष को आप एक अपने नेक्स्ट एक अगले पॉइंट के रूप में, एक अतिरिक्त पॉइंट के रूप में यूज कीजिएगा। ठीक है, तो चंद्रयान वन की प्रक्षेपण तिथि क्या थी, बाईस अक्टूबर दो हज़ार आठ, प्रक्षेपण यान P S L V C eleven. कक्षा में प्रवेश आठ नवंबर 2008 को कक्षा में प्रवेश किया था इसने चंद्रमा की। मिशन अवधि थी दो वर्ष के लिए। उद्देश्य क्या था कि चंद्रमा की जो सतह है उसका विस्तृत मानचित्र प्राप्त करना। नेक्स्ट आता है मंगलयान। तो मिशन मंगलयान का प्रारंभ कब हुआ था? पाँच नवंबर 2013 को। प्रक्षेपण यान कौन सा था? P S L V C twenty five. यह कब कक्षा में प्रवेश किया? चौबीस सितंबर 2014 को। अगर आपको डेट याद नहीं रहती है तो आप प्रक्षेपण तिथि अकेली याद कर लीजिएगा, या सन से काम भी चला सकते हैं कि 2013 में प्रक्षेपित किया गया, 2014 में कक्षा में प्रवेश किया, ऐसे।
ठीक है, तो मिशन की अवधि कितनी थी? छः माह। ठीक है, इसका उद्देश्य क्या था? वायुमंडल यानी मंगल की जो वायुमंडल तथा धरातल है उसके बारे में जानकारी प्राप्त करना। नेक्स्ट देखते हैं चंद्रयान टू। ठीक है, तो चंद्रयान टू के लिए कब प्रारंभ हुआ था? बाईस जुलाई 2019 को। प्रक्षेपण यान G S L V mark three Baahubali और 20 अगस्त 2019 को यह चंद्रमा पर पहुंचा। उसके बाद हम देखते हैं इसमें जो ऑर्बिटर है, ऑर्बिटर का कार्यकाल था साढ़े सात वर्ष, लैंडर व रोवर का था चौदह दिन। यह आंशिक रूप से सफल रहा। इसमें हमारे जो एक ऑर्बिटर, एक रोवर तथा एक लैंडर भेजा गया था। रोवर का नाम प्रज्ञान तथा लैंडर का नाम विक्रम था। इसका उद्देश्य क्या था? उद्देश्य था सतह का मौलिक अध्ययन व खनिज तत्वों की पहचान करना तथा साथ ही जो चंद्रमा का बहिर्मंडल है उसका अध्ययन करना। ठीक, नेक्स्ट देखते हैं जो मिशन मंगलयान था हमारा एम ओ एम, उसमें कौन-कौन से उपकरण यूटिलाइज किए गए थे। तो सबसे पहले हम देखते हैं L A P, Lyman alpha photometer. यह क्या, यह किस लिए यूज किया गया था? यह ड्यूटेरियम तथा हाइड्रोजन के सापेक्ष आधिक्य का, यानी कि ड्यूटेरियम और हाइड्रोजन को मापने के लिए एल ए पी का यूटिलाइज किया गया था। नेक्स्ट है M C C. M C C एक मार्स कलर कैमरा था जो कि चंद्रमा की सतह तथा संरचना के चित्र को उपलब्ध करा रहा था। नेक्स्ट आता है आपका एक मीथेन सेंसर लगा हुआ था उसमें। अगला आता है मेनका, जो कि मार्स की एक्सोस्फीयर है, उस, उसके बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए यह इसने क्या, किसका विश्लेषण किया था? मेनका ने जो द्रव्य है चंद्र, सॉरी मंगल ग्रह का, उसका विश्लेषण करने के लिए इसका मेनका का यूज किया गया था। Mars exosphere neutral composition analyser. ठीक है, तो ये इसका पूरा नाम हो गया। तो ये आपका मिशन मंगलयान समाप्त होता है। अब इसकी उपलब्धियां भी देख लीजिएगा। उपलब्धियां क्या रही कि अमेरिका, रूस तथा यूरोपीय संघ के बाद भारत कौन सा देश बना? चौथे नंबर का देश बना। सबसे सस्ता हमारा ये, इन चारों के कंपैरिजन, तीनों के कंपैरिजन में सबसे सस्ता मिशन था हमारा मिशन मंगलयान। मात्र साढ़े चार सौ करोड़ रुपए में यह हमने उपलब्धि प्राप्त कर ली थी और पहले प्रयास में ही सफलता प्राप्त करने वाला भारत पहला देश बना। ठीक, इसके बाद जो उपकरण है उनका भविष्य में भी अन्य उपग्रहों में यूटिलाइज हो सकता है। साथ ही हमने वैज्ञानिकों के साथ वैज्ञानिक व इंजीनियरिंग क्षमता, इंजीनियरिंग दक्षता को वैश्विक सराहना, यानी कि हमारे जो वैज्ञानिक थे तथा जो इंजीनियर थे उनको वैश्विक सराहना प्राप्त हुई। एक ऐसी उपलब्धि प्राप्त हुई जिसकी कोई कल्पना भी नहीं कर पा रहा था। और हमारी जो अंतरिक्ष बाजार है उसमें साख हुई, यानी कि अब लोगों का विश्वास और बढ़ा कि भारत अब अंतरिक्ष में प्रक्षेपण यानों का सफलतापूर्वक प्रक्षेपण कर सकता है।
नेक्स्ट आता है जो ये भी इम्पोर्टेंट टॉपिक है, संभावना है इस बार यहाँ पूछा जाए, ठीक है। I R N S S NavIC, NavIC इसका नाम दिया गया है। इसका फुल फॉर्म क्या हो गया? फुल फॉर्म हो गया Indian regional navigation satellite system. इसमें कुल कितने उपग्रह लगे हुए हैं? कुल नौ उपग्रह हैं। तो इसको ऐसे समझ लीजिएगा पहले कि इसका यूटिलाइज क्या है। तो जैसे जो जीपीएस काम कर रहा है, जीपीएस यानी कि गूगल का जीपीएस काम कर रहा है, ऐसे ही इंडिया ने अपना नाविक बनाया है। यह भारत तथा उसके आसपास के देशों के लिए नेविगेशन, आसपास के देश थोड़े क्षेत्रों में नेविगेशन सुविधा प्रोवाइड कर रहा है। इसमें कुल नौ उपग्रह हैं, जिसमें कि सात उपग्रह काम कर रहे हैं, ठीक है। पहले उपग्रह का प्रक्षेपण 2013 में हुआ था, अंतिम उपग्रह का प्रक्षेपण 2016 में हुआ। अमेरिका, रूस, चीन, जापान के बाद भारत ऐसी उपलब्धि प्राप्त करने वाला पांचवा देश बना है जिसके पास स्वयं का नेविगेशन सिस्टम है। परिशुद्धता की बात करें तो परिशुद्धता यह जो हमारा महासागरीय क्षेत्र है, यह महासागर लिखा हुआ है, जो हमारा महासागरीय क्षेत्र है उसमें 20 मीटर तक तथा जो भूमि क्षेत्र है उसमें दस, दस मीटर, मीटर से भी कम की शुद्धता यह हमें देता है, यानी काफ़ी एक्यूरेसी इसमें हमें प्राप्त होती है। जो इसका आवर्त क्षेत्र है वो 1500 से 2000 किलोमीटर है, यानी कि भारत मान लीजिए ये भारत है, ठीक है, तो इसमें जो इसका क्षेत्र है वो 1500 से 2000 किलोमीटर तक की सीमा तक यह जो कार्य कर रहा है। तो ये बहुत बड़ी उपलब्धि है भारत के लिए। तो आज का ये हमारा लेक्चर यहीं पर समाप्त होता है। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो कृपया लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। साथ ही ऐसे साथियों को भी शेयर कीजिए जो कि कोचिंग संस्थानों में नहीं जा पा रहे हो और मेंस की तैयारी करना चाहते हो। कोशिश रहेगी कि इस सीरीज़ को हम लगभग 45 दिन में समाप्त करके आपके जो मेजर तीन सब्जेक्ट है, फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड, वो ख़त्म कर दें धीरे धीरे, और हम इम्पोर्टेंट टॉपिक को इसमें जल्दी जल्दी कवर करते जाएंगे। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।